हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम मोबाइल द्वारा No property ipr यानी विदाउट प्रॉपर्टी ipr सबमिट करने की प्रक्रिया के बारे में जानेंगे। ओके फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं और ओपन करते हैं हमारा ब्राउजर। और ब्राउजर में सिंपली हम ब्राउज करते हैं S S O dot Rajasthan dot G O V dot in और जैसे हम ब्राउज करते हैं हमारे सामने S S O login page show हो जाता है। तो फ्रेंड्स देखिए, एस एस ओ में लॉगिन होने से पूर्व यहाँ ऊपर राइट साइड के अंदर ये जो थ्री डॉट्स दिए हुए हैं इनको सिंपली एक बार हम क्लिक करेंगे और जैसे ही क्लिक करेंगे हमारे सामने बहुत सारे ऑप्शन शो होते हैं, जिनमें देखिए फ्रेंड्स ये नीचे डेस्कटॉप साइट वाला जो ऑप्शन है इसे हम सिंपली क्लिक कर लेंगे और जैसे हम इसे क्लिक करेंगे हमारी मोबाइल की स्क्रीन जो है वो डेस्कटॉप साइट की तरह यानी कि कंप्यूटर स्क्रीन की तरह से होने लग जाती है। इस लॉगिन पेज में यहाँ हम हमारी एम्प्लॉय आईडी यानी कि एस एस ओ I D और यहाँ नीचे इसका पासवर्ड और यहाँ ये जो कैप्चा दिया हुआ है इसे एज it is यहाँ फिलअप करके और जो लॉगिन ऑप्शन नीचे दिया हुआ है इसे सिंपली क्लिक करके हम हमारे एस एस ओ I D में लॉगिन हो जाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही हम लॉगिन होते हैं कुछ इस प्रकार का इंटरफेस हमारे सामने शो होता है। होता है। अब फ्रेंड्स हम देखते हैं सबसे ऊपर जो ये ऑप्शन दिए हुए हैं, यहाँ हमें Raj Kaj एप्लीकेशन को सर्च करना है और इसे क्लिक करना है जहाँ हमें हमारी ipr सबमिट करनी है। अगर मान लीजिए फ्रेंड्स आपको Raj Kaj एप्लीकेशन यहाँ शो नहीं होता है तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स थोड़ा जूम करके देखते हैं, ये वाला ऑप्शन एक्टिव ऐप्स वाला जो ऑप्शन दिया हुआ है इसे सिंपली हम क्लिक करते हैं और जैसे इसे क्लिक करते हैं हमारे सामने बहुत सारे ऐप्स यहाँ शो हो जाते हैं। अब देखते हैं फ्रेंड, थोड़ा जूम करते हैं और यहाँ देखिए फ्रेंड्स ये वाला ऑप्शन जो सर्च वाला ऑप्शन दिया हुआ है इसे सिंपली हम क्लिक करते हैं और जैसे इसे क्लिक करते हैं ऐसा इंटरफेस हमारे सामने आ जाता है और यहाँ हम टाइप कर देंगे Raj स्पेस काज और देखिए फ्रेंड्स हम लेफ्ट साइड में आएंगे, हमारे सामने केवल एक एप्लीकेशन Raj Kaj वाला जो है वो यहाँ पे शो हो जाता है। सिंपली यहाँ से हम इसे क्लिक कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स हम Raj Kaj एप्लीकेशन में इंटर हो चुके हैं जहाँ हमें हमारी ipr सबमिट करनी है। अब देखते हैं फ्रेंड्स हम सबसे नीचे राइट साइड के अंदर आ जाएंगे, यहाँ माई ipr का एक ऑप्शन दिया हुआ है और इसे यहाँ से हम क्लिक करते हैं और जैसे इसे क्लिक करते हैं फ्रेंड्स देखिए हमारे सामने नॉट सबमिटेड, इस प्रकार से नॉट सबमिटेड वाला जो ऑप्शन आ रहा है इससे सिंपली हम फिर से क्लिक करते हैं और जैसे इसे क्लिक करते हैं फ्रेंड्स हमारे सामने ipr सबमिट करने के लिए एक फॉर्म जो है वो यहाँ पे खुल जाता है जहाँ हमें हमारी ipr के संबंध में यानी कि इमूवेबल प्रॉपर्टी के संबंध में अचल संपत्ति का विवरण देना होता है। तो फ्रेंड्स हमारी ipr फिलअप करने से पहले ऊपर एक ऑप्शन ब्लिंक कर रहा है अपडेट प्रोफाइल का। देखिए फ्रेंड्स राइट साइड के अंदर ऊपर उसे हम सिंपली एक बार क्लिक करेंगे और हमारी प्रोफाइल अपडेट कर लेंगे। अगर हमारी प्रोफाइल के अंदर कुछ डिटेल्स, अ, गलत हैं या कुछ हमें ऐड करनी है तो देखिए फ्रेंड्स एक बार इसे क्लिक करते हैं, अपडेट प्रोफाइल को यहाँ से हम क्लिक करते हैं और अपडेट प्रोफाइल सेक्शन में हम पहुँच जाते हैं। एक फॉर्म हमारे सामने खुल जाता है, खुल जाता है। यहाँ हम हमारी समस्त डिटेल चेक कर लेते हैं, अगर कोई डिटेल त्रुटिपूर्ण हो तो इसे हम ठीक कर सकते हैं। और देखिए प्रोफाइल अपडेट करने के लिए सबसे नीचे लेफ्ट साइड के अंदर ये जो कैप्चा दिया हुआ है फ्रेंड्स यहाँ फिलअप करके और सिंपली ये सेव बटन जो है इसे क्लिक करके हम हमारी प्रोफाइल अपडेट कर सकते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, प्रोफाइल अपडेट करने के बाद में उसी ऑप्शन के द्वारा हम हमारी IPR सबमिट करने के फॉर्म में आ जाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, चूँकि ये वीडियो हमारा No property IPR file करने के लिए है, तो ऊपर आते हैं हम लेफ्ट साइड के अंदर। देखिए फ्रेंड, थोड़ा जूम करते हैं। यहाँ देखिए फ्रेंड्स, एक ऑप्शन दिया हुआ है, ये वाला, please check to fill IPR with no property return. इस चेक बॉक्स को यहाँ से राइट करना है। जैसे इसे राइट करते हैं, हमारे सामने से जो फॉर्म था वो गायब हो चुका है। यहाँ देखिए फ्रेंड्स, एक मैसेज दिया जा रहा है, यहाँ हमें रिमार्क डालना है कुछ नो प्रॉपर्टी संबंधी और सबमिट IPR यहाँ से कर देना है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, नो प्रॉपर्टी रजिस्टर्ड कुछ, कुछ भी मैसेज जो है हम टाइप कर देते हैं। हमने रिमार्क टाइप कर दिया है और सिंपली सबमिट IPR ऑप्शन को क्लिक कर देते हैं। जैसे इसे क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, हमारे सामने हमारी जो IPR हमने भरी है उसकी समस्त डिटेल देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे सामने शो हो जाती है। एक बार इस डिटेल को हम चेक कर लेते हैं और समस्त डिटेल चेक करने के बाद में यहाँ से देखिए फ्रेंड्स, नीचे ही नीचे जो ऑप्शन दिया हुआ है वेरीफाई एंड सबमिट, यहाँ से इसे क्लिक कर देंगे। और देखिए फ्रेंड्स, ऊपर फिर से एक मैसेज हमारे सामने आ जाता है, थोड़ा जूम करके देखते हैं। यहाँ लिखा हुआ है do you want to submit IPR without any property return detail, तो यहाँ हमें यस कर देना है। जैसे यस करते हैं तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ हमें एक नई विंडो शो हो जाती है। इसमें देखिए फ्रेंड्स, यहाँ आधार नंबर हमें यहाँ टाइप करने हैं और सिंपली प्रोसीड बटन को क्लिक कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, फिर से नई विंडो हमारे सामने शो हो जाती है। यहाँ देखिए हमारे आधार नंबर से जुड़े मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आया है। वो ओटीपी यहाँ पे फिलअप करके यहाँ से हम वेरीफाई ओटीपी ऑप्शन को क्लिक कर देते हैं। वेरीफाई ओटीपी कर देते हैं यहाँ से। तो देखिए फ्रेंड्स, IPR सक्सेसफुली सबमिटेड का मैसेज आ गया है और हम देखिए यहाँ से ये हमारी IPR का मैसेज है और यहाँ से देखिए IPR 2022, यहाँ से इसे क्लिक करके IPR का जो फाइल है हम यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं।